कि अब आप कि कि अ ऐख्षिण स्विक्राइट रहे थे खेमिकल प्रॉपर्टिज ऑफ नाइट्रोजन फैपल उसकी अम ने कि अधर से ढ़िकशन है प्रिक्राइटे में स्बी और बी ये क्या बना रहे थे हैं कि एस्पी ओ सील ले से चील और यह बना रहा था बी ओ सील ले से चील कि एंजियल्टरी के अधर लीशिस में तो यहां हमारा बन रहा था हमोनिया और होचील मैंने आपको यह बहुता है तरीका याद करने के लिए नहीं सब बिमार पानी पर नहीं पड़ते हैं क्लेर नहीं सब बिमार के रियक्शन वीद्ट की तो मैटल्स के रियक्शन वीद्ट मैटल्स की तो देखो आप केलसियम की वैलेंस है कितनी होती है प्लस तू नाइट्रिजन की मानेस थी ठीक है केलसियम की प्लस टू फास्पोरस की मानेस थी तो जब मेटल के साथ रियक्षन करता है ग्रुप 15 का एलिमेंट तो बाइनरी कंपाउंड बना लेगा यह बनाएगा केलसियम नाइट्राइड और यह कैलसियम फॉसफाइड समझ मैं इसको लिखिए मैं आपको यह बताया था कि फैमिली को जानने के लिए हम वन बाइवन स्टेप करके चलते हैं तो सबसे पहले हम नहीं क्या किया उसकी पहचान की जन्रल एलेक्ट्रोनिक नफिग्रेशन से फि फिर उसकी फिजकल प्रॉपर्टिज फिर कैमिकल प्रॉपर्टिज अब कुछ कंपाउंड से जो इंपोर्टेंट है जिनके बारे में स्टडी करना है तो पहला कंपाउंड हमारा है यह दाइन नाइट्रोजन कि और लेश कि कलर लेश कि टेस्ट लेश कि अब यह कैसे पता करेंगे तो देखो एटमस्फियर में नाइट्रोजन लगबख 79 पर से बाई वॉल्म मैंने बताया था आपको तो अभी जैसे मालों मैं खड़ा हूं कि आस्स में तो नाइट्रोजन होगा ना बहुत ज्यादा होगा तू मैंने वॉला कालर लेश सामने कोछी डिखाइ तो दे रहें आपको डिखाए दे रहा है नहीं मतलब तो बढ़ प्रिजंट है तो वालूम है ना प्रिजंट है चलो COLORLESS हो गया orderless की बात कर ले कुछ महेंका रही है नहीं आ रही है तो orderless भी हो गया testless test करके देखो कुछ से test करो कुछ मिल रहा है गया नहीं तो यह colorless orderless और testless हो गया इसके लाब है जो nitrogen the nitrogen के nitrates होते हैं वह सालूवल होते हैं वोटर में तो earth crush में बहुत ज्यादा पाई जाते हैं महुसारा नाइटरेट में यूज किया जते हैं कि टो यह orderless colorless testless हो गया और है और हम और नदेट फॉर्म याद आ आपको बताया différentes नाइडरेट और सोदियौ नाइडरेट सीधियौ नाइडरेट like सोदियौ नाइडरेट potassium nitrate and it forms in earth crust something important occupies earth's atmosphere occupies earth's atmosphere clear by 79% by volume clear and usage of NCRTHA when we study block chemistry we will study molecules if we study a molecule which is very important then first of all the preparation then the reactions and then the application first of all the preparation then the reactions and then the application we have seen this physical property preparation preparation of dinitrogen first of all the preparation then the reactions then the usage clear first by metal nitrites metal nitrites NaNo2 sodium nitrite and this is NaNo2 sodium nitrite and this is this decompose this decompose and this dinitrogen plus H2O clear basically here what is here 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 salt Na plus Na here H4 what is Na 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 plus H4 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 and here Na H4 H4 the H4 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 बाई हीटिंग ऑफ डाइक्रोमेट्स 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 को जब हीट करेंगे तब भी हमें डाइक्रोजन मिलता है जैसे NH4 होल्टोईज अमोनियम डाइक्रोमेट्स अब आप यह सुचों कि सर रियक्षन सियाद कैसे करें तो सबसे सिंपल क्या है कि जहां पे भी आपको अमोनियम सॉल्ट मिले यह देखो अमोनियम सॉल्ट ही तो है यह भी अमोनियम सॉल्ट है अमोनियम सॉल्ट है पहला काम इसका पानी पुरा निकालो आपणे पूरा निकालो फॉर निकल बोलो निकाल है टुटु अ मिला बचा क्या डाइन अर्टुद्ट में आliवार यहां पे देखो पानी निकालो यहां निकाल और और चार ऑक्सिजन यूज हो गया थ्री और बचा है और चार टू ओ त्री अब बचा क्या एंटू ठीक है गड़बड यहां होती है जब यह एनच फूर नो टू की जगह पर नेच फूर नो थी होता है नाइट्रेट रहेगा तब देखो आप पाने निकालो सारा तो टू इस है अभी भी हमारे पास इक ऐसी बचार तो यह आ tö सब्सकों का फिर याद रखनार इसको लटगे यह नाइट्रेट है नाइट्रेट में बनता है और नाइट्राइट में हमारा एंट बनता है इसको लिखिए तिसना मेथए देख़ते हैं कि भाई ही टिंग ऑफ हर तो अब हीटिंग ओफ कि मेटल अजाइड कि आपना अधर अधर है और नाइटराइड के हैं एंधरी निगेटिव यहां पर मानिस थ्री का चार्ज है यहां मानिस वन का चार्ज है तो अगर मेटल एजाइड देखते हैं अब एक बीरियम एजाइड इसको गर हीट करते हैं हम तो हम अधर द्यीन मिल जाता है इसके लाएं स्यॉडियम एजाइड को भी हीट करेंगे तो वहमें Istनल मिलता है इस केश में प्यो वन मिलता है वैरी प्यूरड नाइट्रोज न Tä often कि अगा सबता है कि कि प्र प्र नाइट्रोज द विघ्टन विच में जुड़ वी यू थे थे के तो आप यह इन्सर्माक करोगे for pure nitrogen which method is used तो आप लिखोगे heating of metal azides clear हो गया इसको लिखे चौथा method लिखे by fractional distillation by fractional distillation तो di-nitrogen का जो boiling point होता है वो तेल अप्रोक्स माइनस 196 degree centigrade oxygen का boiling point होता है अप्रोक्स माइनस 183 degree centigrade ठीक है एर में इजली मिल जाते हैं दोनों अब इन दोनों में boiling point का difference है बोलो delta है ना तो मैंने आपको बताया था कि distillation method वहां यूज करते हैं जहां boiling point में डिफ्रेंस हो तो यहां से भी हम di-nitrogen निकाल सकते हैं clear एक और method देखिए by producer gas तो प्रोडिशर गैस क्या होती है आप बताव बताव इस यह प्लस है इस टू सही है नहीं यह होती है water प्रोडिशर गैस को हम कॉपर ऑक्साइड के ऊपर से पास कराते हैं थोड़ा से टीपिकल है अब मेथड है तो क्या गर सकते हैं यहां तो करना ही पड़ीगा तो जब प्रोडिशर गैस को क्योंकि क्या पूछने वाला है जितने मैक्सिमा मेथट से वह हम देखने कोशिश कर रहें तो यहां पर से उपर से जब हम प्रोडिशर के इसको पास कराते हैं तो यह सियो ऑक्सिडाइज होके स्यूटू बना लेता है ठीक है और एंटू मिल जाता है अब स्यूटू और एंटू को हम सेपरेट करना है तो हमने कोई भी बेस मिला लिया अगर यह बेस मिलाएगा तो यह बेस इसको एप्जॉब कर लेगा तो बेस एप्जॉब कर लेगा कार्बोनेट बना लेगा देखिए यह कार्बोनेट बन जाता है और फिर वाटर मिल जाता है आपको है ठीक है जब भी आपको स्यूटू के अब्जॉब कराना होगा तो आप बेस मिला लो आपका काम बन जाएगा क्लियर इसको लिखे नेक्स बात आती है प्रुपर्टीज की अनधु को याम में तो यह अनध्र कूपबन and बहुत ज्यादा स्टेबल होता कैं सिसी के वहे से यह म्यायर में इतने ज्यादा मुआant मिलता इतना ज्यादा कुम्य कि मिलता है इस और एक्सन नहीं कर पाता ह। समाख रहां तो अगर रेक्षिन नहीं करेगा तो आसानी से अबल रहेगा तो रहते हैं हाइड इस टेवल होता है कि यहां एक आना आशेर आपको कि सब्सक्राइब दो तो रहे नियों करता है लोता है यह आनिस्टेभल रहता है यह बहुत ज्यादा तो यह dipole create करता है यह directional होता है that's why यह highly unstable होता है triple bond इसमें भी है लेकिन dipole create करने को जैसे यह unstable होता है जबकि यह dipole create नहीं करता है इसलिए stable होता है एह मोटे गत्र हो देखें। तो इसमें 14 kill है scorquer E3 अता है कि दोनों की स्टेब्ल होने चाहए वेशली की दोननों स्टेबल होने लेकिन इसमें डाइपattoल मोमेंट के उयसे हमारा स्टिबरेटी घड़ जाती है और यहां पर highly इस्टेबल होता है नेक्स्ट देखते हैं डाइन नैट्रोजन मेटल के साथ रियक्ट करता है और मेटल नाइट्राइड बनाता है कि अगर कि यह कंपॉल्ड आपको याद आ रहा है कि इसके पहले मैंने कहां बताया यह एलन कहां बनता है बताओ जहां इसे लिगा कि इंप्यूरिटी होती है राइस्थान वाला याद आ रहा है इसका यूज कहां करते हैं हम कि वाइट बॉक्साइट कि मेटलर्जी में है ठीक है डाइनाइट्रजन है कि स्ट्री मॉल ऑफ हाड्रोजन के साथ रियक्षिन करके अमोनिया बनाता है कि यह इसको बोलते हैं है वर प्रोसेस कि और अमोनिया बनानी की विया कना है वर को इसले आए भॉल ऑफ हाड्रोजन के साथ रियक्षेंट करकर अमोनिया बनाता यह एकशन जो धी है वर सकराथियो इसमें इसमें डिल्ट सब्सक्कुराइज होता है है लिए फिक अ तर्मिक होता है प्रिंस्पल से आप देख सकते हो रिएक्शन फेबरेवल कब होगा जब टेंप्रेचर लेस होगा अब प्रेशर हाई होगा यहां पर टेंप्रेचर लगबग 500 इंटिग्रेट लेते हैं और प्रेशर बहुत ज्यादा लेते हैं लगबग 200 एटियम ट्रेंड़ एट्मस्पेरिक प्रेशर बहुत ज्यादा होता है तेंप्रेचर 500 इंटिग्रेट लेते हैं याद करने का तरीका बता दिया आपको या तो आप लिच अटलेस प्रिंस्पल से देख लो ठीजिए को बहुत ज्यादा पूछा जाता है इसलिए बता रहा हो लिच अ यह का यह फिर प्रेशन पूछे को अगर उप्सिजन के साथ रेक्शिन करता है यह बनाता है इंदो इसम्म जो होती है कलर लिश गैस होती है अब याद करने की ज़रूत नहीं है बात में जब औक स्थने पढ़ाएंगा तो वहां पर यह चीजे वापस से आएंगे कलर लि कि और एलेक्ट्रोन मॉलेक्वल होता है कि वहां पर दुबारा से देखेंगे नेक्स्ट क्याल्सियम कारवायड के साथ जब रियक्षिन करता है डाय नैट्रोजन तो यह बनाता है कि यह सी एन टू कई जगा पर आपको यह ऐसा भी मिलेगा सी एन सीन इसको बोलता है नाइट्रोलिम फर्टिलाइजर फट्लेजर यूज करते हैं इसको ठीक है यह ऐसी टू केल्सियम कारवाइड है कल्सियम कारवाइड का रियेक्षन के साथ सी एच नाईट्रोजन बनाता है नैट्रोल साथ और जब यहां से बोल सकते हैं कि ammonia के production में भी हम यह प्रोसेस कर सकते हैं तो जब ammonia में पढ़ा होंगा तो वहाँ वापस से आएगा समय इंटरिलेटेटेट है तो यह टोटल रियक्शन रुए जो हमें डाय-णैट्रोजन में पढ़ने थे लिक वाप और हमने दाय निट्रोजन की फिजिकल प्रिपर्टीज देखी उसके बाद इसका प्रिप्रेशन देखा फिर हमने उसका रियक्शन देखे और लाश्म देख रहा है यूज तो यूज जो दाय निट्रोजन यह थे रेटिकल पूर्सन है दाय निट्रोजन आप बता सकते हो इसली पहला इन प्रोड़क्शन आप अमोनिया दूसरा इन प्रोड़क्शन आप नाट्रोलिम फर्टिलाइजर नाट्रोलिम फर्टिलाइजर त्रीसरा इन प्रोड़क्शन आफ नाइट्रिक एसीड अच अनो थ्री जो हमने यह एन टू प्लस ओ टू करके रियक्शन अनो बनाया था यह अनो एच अनो थ्री के प्रोड़क्शन में यूज होता है ठीक है यह वहां पर दुवारा से आएगा जब अचनो थ्री पढ़ाऊंगा आपको तो यह इन प्रोड़क्शन ओफ नाट्रिक एसीड नेक्स्ट कंपाउंड देखते हैं अमोनिया तो सबसे फ़हले फिश्कल प्रोपाइटीज पंजेंट और पंजेंट और पंजेंट और और कलर लेस बट गिप्स वाइट फ्यूम्स वैंड रियक्ट स्वीट है अच्छील अमोनिया के इस्टिमेशन में काम आता है या आप सॉल्ट अनलिशिस में पढ़ोगे कलर लेस गैस तो होती है अब गैस को पहचानी है कैसे तो हमने अच्छील थोड़ा से लगाए तो वह वाइट फिल्मस देता है जो आप ट्राक्टिकल करोगे तो वहां पर देखोगे ठीक है पंजेंट ओडर का मतलब समझते हैं तो अमोनिया का अगर आपको अड़र लेना है महाक ना है तो आप वाश्रूम चले जाओ ठीक है वाश्रूम माली जो महाक होती है वही पंजेंट स्मेलिंग होती है नेक्स्ट है हेट्रोज्यन बोंडिंग के वीज़ैंसे अमोनिया का मेर्टिंग प्वाइंट और बालिंग फईन हाई हो जाता है यहीं स्रायं मेल्टिंग पॉइंट एंड वालिंग पॉइंट हाई डू टू हाइड्रोजन बॉन्डिंग मोलो समय में आ रहा है तीसरा हाइली सॉलूबल इन वाटर प्यूल करो भाई समझे आप हाइली सॉलूबल इन वाटर आप जुनियर क्लाइसे पड़ते आ रहे हो तो नहीं होता क्या है अमोनिया ही तो है यह बना लिए नहीं होता है तो कैसे मिलता है तो यह हाइली सॉलूबल इन वाटर होता है लेखो इसको सबसे पहले देखते हैं मेठड़ में कैसे बना सकते को bipolar लाज़ें ही होती है बहुत लिमिटेट चीजह होती है आप अपने 12th class के लैब में जाना वहां पर भी आप अमोनिया बना सकते हो और वहीं से अमोनिया जो गैस निकलती है तो वहाँ यह थोड़ा सा यूज करते हैं तो वह वाइट फिर्म आते हैं यह अप लैब में प्रैक्टिकल करोगे तो अपने आप आपको फील आ जाएगा लैबराट्री मेथड तो है रियक्शन ओफ एनी अमोनियम शॉल्ट रियक्शन ओफ एनी अमोनियम शॉल्ट बेस कोही बेस ले लिजिए और उसके साथ जो भी अमोनियम सॉल्ट है उसका रियक्शन करा दीजिए आपको अमोनिया मिल जाएगा जैसे दो है आपको है है कि पार्ड टो हाइव को हैज तो यह आपका मिलिया अमोनिय प्लस है तो बेस्ट प्लस प्तैसियम नाइज़िट्रेट इस सिंपल है नेले पॉजिटिव ऐनो थरी निगेटिव के पॉजिटिव पोजिज निगेटिव तो यह इसके साथ कर लेगा यह इसके साथ कर लेगा ठीक है तो यह आपका आगिया देखो आपकी NO3 मिल गया प्लस NH4OH मिल गया और यह NH4OH होता क्या है NH3 प्लस H2 बात समझ में आई लैब में NH4Cl आसाने से मिल जाता है अमोनियम क्लोराइड इसका भी बेस के साथ रियक्शन करा दो आप तो आपको मिल जाएगा NH3 प्लस H2 प्लस KCl लिखे इसको बाइए हाइड्र लेसिस ऑफ मेटल नाइट्राइड तो मेटल नाइट्राइड के कुछ एक्जामपल्स बताओ आप मेटल और उसके साथ नाइट्राइड लगा दो जैसे मेटलर्जी में हमने देखा था जब नाइट्राइड के मेटलर्जी किया था तो वही किया था ना कि एलन बनाया और एलन आपका हाड्री लेशिस करा दिया था है तो यह बन गया आपका अमोनिया एच और तो यह एमजी ओएज का होल ट्वाइस वालो यहां पर भी देखो यह एच लेकर जाएगा अमोनिया और यह यह लेकर फ्राइस बन गया आप बात समझ में आ रही है इसके बात देखते हैं तीसरा मेथड लाइब है आप है हाड्रोलीशी ओफ अ है अ है जो लिंब है फर्टिलाजर कर सकते हैं ना भाई अभी तो जेश्ट मैं आपको बता रहा था तो हमारे पास नाट्रोलीन फर्टिलाजर था है सी एस एन टू कि अधियो है हाड्रोलीश करा हो है तो यह आपको बना लेगा सी ए इस यो थि प्लस ए अमोनिया आप नेक्स देखते हैं मोस्टट वेज़ बोल सकते हुआ ईसाल सबस्य आदा अमोनिया यहीं से बनाते हैं इसके बूलत 210 प्रोशेश है वे बोगर भॉष अ को बॉलते हैं दोनों ने अमोनिया के प्रोडक्षिन में अपना युगदान दीया था इसलिए कई जिगा पर आपको हैवर भॉष प्रोसे मिल सकता है और mostly आप देखोगे तो हैवर प्रोसेश मिलता है देखो इसमें क्या करते हैं यह तो आपको याद हो गया हो गया अब तो कि एंटू प्लस त्री एस्टू टू टू त्री यहां पर कैटलिस्ट लेते हैं एफ़ी टू थरी का कि टेंप्रेचर आपको हो जाएका अंड़ेटेगे सेंटीग्रेट प्रेशर हो जाएगा टूंडड़ेटी एम है डेल्टा एच लेस्टन जीरो है क्लिए तो यह अमोनिया के प्रोडक्शन में सबसे ज्यादा यूज किया जाता है बड़े-बड़े प्लांट्स लगाया जा हाइड्रोलेसिस ऑफ यूरिया है मैक्सिम्म पॉसिबिलिटी अपन देख सकते हैं क्योंकि हमें नहीं माल पाया थे क्या पुछना वाल दी ठीक है और इस्टू सी डावल बंडो नेस्टू है यह बनाएगा आपका कि यहां सभी आमोनिया आपको मिल जाता है कि वाइग रियक्शन ओफ कि मैटल नाइट्रेट्स तो विद जिंक तो जब जिंक का रिक्शन हम कराते हैं है मैटल नाइट्रेट के साथ जैसे एन एमनो थ्री प्लस हमने यहां पर बेस ले लिया तो यह मिला कि आपका सोडियम जिंकेट दे देगा कि सोडियम जिंकेट दे दिया और हमें आमोनिया मिल जाता है है मेटल नाइट्रेट की जब हम की मेटल नाइट्राइट की ले सकते हैं उंक्ता नाइट्राइट्स बिल मिल का तो हमें यह पता चलेए कि यह नाइट्रेट है इन दोरह में से कोई एक प्रिजेंट है इस न प्लस जड़न प्लस न वह अच्छ अब यह रियक्शिन करेंगा तो फिर सेम प्रॉडक्ट बनाएगा प्लस अमोनिया इसको लिखिये हमने अमोनिया का प्रोडक्शन देख लिया अब देखते हैं क्यामिकल प्रॉपर्टिज ओफ अमोनिया एक यह विक बेस है तो यह बहुत सारे मेटल के सॉल्ट को उसके ऑक्साइड में करवर्ट कर देता है देखते हैं और एक वेक्वास अमोनिया मतलब एमस्ट्री एक बघ्वास बिखा हो सकता है यह एक वीट बेंस है वीट बेस है बहुत सारे मेटल सॉल्ट को उनके ऑक्साइड में प्रिसिपिटेट बना देता है जैसे दिखते हैं फे-सल्ट्री तो यह था था तो इसने माना दिया अमोनियम सॉल्ट प्लस अफे-टुओ-ट्री डॉट एक्स-टू अब यहां पर देखो आप फे-प्लस-3 पर यह जो पीपिटे बनेगी हमारे पास है यह होगी ब्राउन पीपिटी नेक्स जाखते हैं अमोनिया रखते हैं एक्स अमोनिया प्लस जिंक सल्फेट तो यह अमोनियम सॉल्फेट बना लेता है प्लस भीका है यह वाइद हहाएड्य डेक्स देटा है यह आपका ऊईपिपिटी डेता है आं हand到ff निम जारख नए फल में मस्टी पड़ीजे हैं तो पासरा प्ल। यह बहुत काम आने वाला जींक प्लस-तू पर डयां देता है फिप्लस त्री पीड्राउन पीटी देता है वहां पर भी यूज़ होगा अब देखो हमने एक्सेस अफ मोंटिया ले लिया तो यह सॉलूबल कॉंपलेक्स बना लेगा यह सॉलूबल कॉंपलेक्स बना लेगा कि थोड़ा सबर रखो मैं अच्छे समझाता हूं आपको नेक्स जाखते हैं तो यह बनाएगा आपका सियार ओएज का होल थ्राइज प्लस अमोनियम क्लूराइड तो अब आप हमें बताओ कि इस पीपीटी heiß किलर क्या होना चाहिए इस इस से पिपीटी का लक्या होना चीए ठॉढ़ रख पहले मैं आपको डाइब क्प्रमेट के हीटिंग बढ़े थ drought कि वाहां पर बताएद था आपको डाइनैट्रोजन मिलता है Cr2O3 मिलता है, plus H2O मिलता है, तो यहाँ पे लिखाता है मैंने कुछ, यह कौन से color का है, यह green solid है, oxidation number देखोगा, chromium का, plus 3 है, same यहाँ पे देखो, plus 3 है, तो यह आपको green PPT देगा, बात समझ में आ रही है क्या, लिखे इसको, next देखते हैं, NiCl2, plus Equus Ammonia, तो फिर से यह देगा, NiOH का whole choice, plus NH4Cl, Ni plus 2 में है, तो यह green PPT देता है, next है, Cobalt chloride, plus NH4OH, आपका, पिंक PPT देता है, अंग Adam अब में यह ठ्रेक्ट मशन है के इसको लिखे c iniz एक हो हम्प्लेक्स फोर्मेशन बाइं में अंद्रEP तप कॉंप्लेक्स फोर्मेशन बाइं में अधर दर को मैं देखो आप उन् мень पहरण थे व्यां देप सकता है क्लें और दो बोलो तो यह एजा नोई इस बेस की तरह काम कर सकते हैं कि अब बताओ कलर बताओ क्या होगा कि कॉपर प्लैश्टू पर है कलर क्या होगा कि इसका कलर बताओ कि क्या बोलते हैं इसको कि ब्लू विट्रल याद आ रहे हैं यह ब्लू विट्रल कि प्लैश्टू पर है कि यह आपका वज़ाय का डिप ब्लू कलर अब यहीं कंपाउंड ते जहां हमारी बीटी फेल हुई थी याद आ रहे इसका हाब्रेशिशन मेंने आपको बताया था थी स्पी डी अए तो अगर आपके कुश्चन में एस्पी टू नहीं रहे तो डीसपी टू माक करना नेक्स देखतें ठीक है शिल्वर अमोनिया यह कलर्लिस सॉलूशन दे देता है कॉंप्लेक्स बना के अब तो कोई डाउट नहीं है न एजी प्लस पर है एजी प्लस वण यॉद्षा नंबर बुलो एजी क्लायि प्लस उखिडेशन नंबर टो वन प्लस उखिडेशन नंबर वला कितना देता था उड सरक वहले क्या Hari नएकर देता नोड तो यह आङए नवर क्याद गिए तो यहां पर टू कोडिनेशन नंबर में रहता है कि हाँ कि को नेट्ट दखते हैं है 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 थी टिक है समझ में आ रहा है न यह पुरा अमोनिया के पास लोन पेर है लोन पेर होने के वज़ाए से बहुत अच्छा लग्स बेस बन जाएगा और यह असानी से सब्सक्राइब करना है यह जबिए तो आप सेंट्रल मेटल अटम का ऑक्सिडेशन नंबर पता कर लो वहाँ से मैक्सिमम चीजे आपकी अपकी सभी होगी फिर से मैं इन औरके निक जितना ज्यादा आप ऑक्सिडेशन नंबर पे खेलोगे उतना बैटा रहेगा आपके लिए ठीकिए इसको लिखो थर्माल के डिकम फूजिशान ऐसाल्त अर्ट की दिक्न पूजिषंदॉ दिकम पूजीशन ओफ अमोनियम शॉल्ट आरहे आं पूम्म़नियम शॉम्म तो अगर सॉ पुम्म में रहा है तो एक पर्ट के टैन और एक नयान हो तो अमोनियम शॉल्ट है तो एक पार्ट के टायन तो फिक्स होगे अपना वोलो अमोनियम अनायन दो तरीकी का हो सकते हैं यह तो आक्सिडाइजिंग हो जाए जैसे अनो टू निगेटिव निगेटिव नाइट्रेट लिए टू ऑगेटिव ओसेवें डू नेगेटिव ऐसा कुछ रहा है तो जो यह नाय त्री पर यह यह तो यह तो यह तो यह तो चला जाता है यह एंटू पर चला जाएता तो अगर ऑक्सिडाइजिंग रहे तो एंटू या फिर एंट्व बनेगा दूसरा नॉट ऑक्सिडाइजिंग रहे है जैसे क्लॉराइड्स कि शल्फेट्स कि यह नॉट ऑक्सिडाइजिंग रहे तो यह अमोनियम जो रहता है यह अमोनिया में ब्रेक होता है को मानेश तरी से मानेश थरी पर रहता है क्योंकि नॉट ओक्सिडाइज नहीं कर पा रहें और मैंनेर्स यहां पर अब्लशन पर प्लस ओन प्ल्टेता है पहले आपको जैसे मैंने बताया थffentlich था आपको ऑने फोर नोटू लॉसर फोर नोटू अमोनियम नाइट्राइट इसका डिकमपोजीशन कराओगे तो क्या मिलेगा सबसे पहला रियक्शन मैंने यह बताया था आपको था डिकमपोजेशन होगे तो यह एंटू में जाएगा बोलो यह वातर बचा है कि एक और देखते हैं कि नाइट्रेट कि यह एंट्व में जाएगा है ठीक है और बताया था अमॉनियम का सॉल्ट ही ले रहे हैं सारा सारा कि यह भी ऑक्सिडाजिंग यह भी आपका एंट्व में जाएगा तो यहां पर अमॉनिया में मयनस दूम है मनस दूम हें इन जिघ् 어त घंग हो जीए रटीक है तो यहां पर जीरो गया है यहां पर फ्लस्वन ओं गया आप जीरो में फ्लें ठीक और इसके एग्जामपल्स देक लेते हैं not oxidizing के यह अच्छे से नोट्स बना लेना आप तो not oxidizing में देखो NH4Cl not oxidizing तो यह ammonium तूट जाएगा नहीं स्थी प्लस HCl Ammonium sulphate तो NH3 प्लस S2SO4 क्लियर हो गया लिखे इसको next बात आती है test of ammonia तो पहला तो यहीं बता दिया कि अगर ammonia मिल रहा है तो आप HCl मिला दो NH3 प्लस HCl यह NH4Cl बना लिए यह वाइट फ्यूम्स देता है ऐसे वाइट वाइट धुआ निकलेगा ठीक है दूसरा है वाइट नेसलर्स रिएजेंट नेसलर्स रिएजेंट का फॉर्मूला में आपको कोडिशन कंबाउन में कर आया हूं लेकिन वहां बताया नहीं थे मैंने बुला था इसका यह पेसे लिखोगा तेक यह कॉंप्लेक्स अंदर रहता है अमने जब रियक्शन करता है नेसलर्स रिजेंट के साथ रियक्शन को फास्ट करने के लिए थोड़ा सा बेस मिलाते हैं प्लस के टू एज़ी आई फॉर तो यह अपने को ब्राउन रंग की पिपिटी या ब्राउन रंग के लरेशन देता है इसमें आपका होता है एच जी यो एच जी आई प्लस के आई ठीक है यह जो होता है यह ब्राउन कलर की पिपिटी होती है या ब्राउन कलरेशन हो सकता है यह में इसको एक और नाम देते हम मेलां बेस कुरते हैं हुए यह इसाजिए रिपीट होंगे जब अमोनिया का एस्टिमेशन पढ़ेंगे स्वाइब लिए स्वाइब लिए इनालीसिस में जितनी यह बाते बाइब लिए कहले यह वापस से जब हम सौने पढ़ेंगे तो सार तरीके से उसके बाद से हमने अमोनिया केमिकल प्रोपर्टिस पर लिए एक वैस अमोनिया अपने लोन पेर की वज़ाए से बहुत अच्छा कॉंप्लेक्स बना सकता है और इसके लावा यह भी देखा कि अमोनिया जो भी हमारे मेटल उनके सॉल्ट से उनके मेटल ऑक्साइड का पीपीटी बना कर देता है क्लियर हो गया इसका फिर हमने अमोनिया का टेस्ट भी पढ़ लिया अब यूज ऑफ अमोनिया देखते हैं तो अमोनिया का यूज हम घ्रीश हटाने में करते हैं कपड़ों पर हमारे घ्रीश लग जाता है तो उसको हटाने के लिए हम अमोनिय इसके लवा हम फर्टिलाजर स्समें आमोनियम पॉस्फिट अमोनियम अल्पेट अमोनियम नाइटहरेट यूडिया यह तो लगार्य करते हैं तो यूशेडर Donia Talking है ऐसे अमोनिय दो अब देखते हैं शोफ नायट्रॉजन हो। तो आपके सामने है यह oxides of nitrogen देखके डरने की जरुवत नहीं है सबसे पहले सिंपल है oxidation नमबर पर जाओ आप प्लस 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4 प्लस 5 प्लस 4 सेम ही है इसको बास हमने अब देखो यह नाम क्या होगा डाइ निट्रोजन और प्रिपरेशन बताया ही था आपको नाइट्राइट को हीट करोगे तो क्या मिलेगा एंट्राइट पता चुका हूँ मैं आपको बता चुका हूँ मैं आपको colorless और neutral अब color की जब बात करेंगे ना तो बस यह दोनों बीच वाले color वाले होते हैं ठीक है बाकि सब colorless होते हैं तो three और four three और four three और four याद रहेगा बीच वाले one two छोड़के और five छोड़के बीच वाले को आपको ञाद करेंगे होते हाँ तो याद करने के तरीखा दोनों में दोनों में तो तो ब्लू होता है यह थिक एक जोता है पानी को नहीं और इसके आगे आपका नीट्रल हो गया देखो और नो बनाने का तरीका तो बताए था नाइट्रोजन के साथ रियक्षन और भी जगह आएगा और भी जगह पर यह बनता है वह थोड़ा आगे देखेंगे अम नाइट्रिक एसिड में एंट्व त्री कैसे बनाते हैं प्लस और यह दोनों और इलेक्ट्रोन मोलिकूल से स्ट्रक्चर में इसको समझेंगे देखो आप एंट्रवल बॉंड ओप क्लियर तो इसके वालेंसि कंप्लिट होगी अभी इसके पास इलेक्ट्रन बागी रहा गया और इलेक्ट्र Preis मॉलकिल बन गया एनौट्ँ करें आते है इसमें दे लिए इसको जाए और क्या करेगा एको और करें पर इसको दे दिया तो एक मच घisson तो यह दूनोस आपस बोल्निंग 125- perd कि सब्सक्राण ओंच एक गया आपको बहुत बार मिलेगा अभी रियक्शन आगे बहुत सारे आने वाली वहां देखोगे कि नैट्रिक इसेट के साथ हम रियक्शन कराते हैं तो इसके बार में टेंशन मतलों बहुत ज्यादा पढ़ने वाले यह रियक्शन हमने बस इसको डाइमराइज कर दिया आपको तो है कि नहीं भाई है ना कि याद रुखना डियाइडरेटिंग एजेंट है तो पानी खीचेगा पानी खीचेगा तो हो जाएगा स्टो प्लस पीफो रोटेन अब बचा क्या इसमें एंट्व फाइब बोलो बात समझ में आ रही है अब यह दोनों आपस में रियक्शन कर ले फोर बनाता है ठीक है लेकिन अभी कम है तो एक एच्पी फोर बना लेगा तो एच्पी फूर और यह आपका मिल गया एंट्व फाइब समझ में आया इसको नोट डाउन करें एंट डवल वांड एन अभी पर तेन इलेक्ट्रोन है इसके पास ऑक्सीजन को दो चाहिए दो बन गया इसके लाव और क्या सोच सकते हैं एंट्रिपल वांड एंड ले ले लें और यह अपना लोन पर इसको देदे बोलो समझ मैं रहा इन दोनों में ज्यादा इस्टेबल कौन होगा यह होगा क्योंकि यहां पर एक और एलेक्ट्रोन बन रहा है तो यह ज्यादा समें रहा है और एलेक्ट्रोन कर بعlar है नेक्स देखो इनक्त कर अध्याद फॉट यह हो गया प्लस वन यह प्लस डू अब Hadrrय 3-13 को इसको देखने पहले हम देखते बहुत आन कलई अध्यु data यह आपका ऌम टॉर न्ट्टो देखते हैं तो यह आपका न egy को हूह बाइल प्रकवाम लिया हो गया एक लथा डैवल पॉण वर इसको लिखता हो मैं estिंगल डोबन को यह तो यह अपका और इलेक्ट्रों अब ये दूनों को बॉन ना लुए पि कर दो तो यह आपका हो गया N203 बात समझ में इसको डाइमराइज कर लो यह प्लस फूर हो गया प्लस फूर वाला एक और था N204 इसको डाइमराइज कर लो तो यह आपका हो गया N204 और प्लस फाइब वाला देख लेते हैं इसे में रखेंगे स्ट्रक्चर बनाने का बेसिक तरीका याद रखना आप कि सिमेट्री फॉलो करें पहली चीज और दूसरा और आपके लिए आपके लिए अब देखो एक यह तरीका हो गया N203 एक ऐसा भी मिलता है जेडिली में एक और स्ट्रक्चर दिया हुआ है अब आए पूछ सकती है जेडिली में ऐसा भी इस्ट्रक्चर दिया हुआ है यहां पर यह बॉन्ड लेंथ आती है यह बॉन्ड लेंथ आप्रॉक्स 1.86 एंगस्ट्रोम आती है अधिक अनन बॉन्ड लेंथ और जब हाइड्राजिन की बात करते हैं तो हाइड्राजिन जब इस वह बॉन्ड फॉरित आती है जबकि यहां पर 1.86 आती है तो एक और स्ट्रक्चर प्रॉपोस किया गया है यह कि मैकसिम जगह पर आपको यहीं मिलेगा एंज्ट इमें अपको यहीं दिया हुआ अब इन में आपस में रिजॉनांस भी हो सकता है कि इन में आपक्स मर्रानइस भी हो सकता है तो यह एक और रेजम कर लेंगे तो इक और के तो यहां पर रियक्शन के थोड़े पार्ट आने शुरू हो गया है तो थोड़ा प्रावलम हो रहा होगा आपको कि कि इतने सारे रियक्शन से कैसे कैसे सब्सक्राइब तो पहला चीज सबसे पहले ऑक्सिडेशन नंबर पर खेलो आप जितना जादा इन और्गनिक खेल पाओगे ठीक है और मैं कोशिश कर रहा हूं कि मैक्सिमाम रियक्शन को तरीके से बताओं थाकि आपको याद हो जाए ठीक है क्योंकि याद करना बहुत इंपॉर्टेंट है कोश्चन कहीं से पूछा जाता है पी ब्लॉक में कई बार क्वेशन आयाई टी एंसे पूछती है और बच्चों को मालूम ही नहीं रहता है किस पार्ट से आया हुआ है और हम यह सोचके चले जाएं कि यह वाला पार्ट छोड़ देते यह तो नहीं पूछेगा वहीं से आत पर से पहले हमें सारी चीजे लगवग आनी चाहिए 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 वह याद करके आए या कॉंसेप्चुली है किसी तरीके से आना चाहिए यह मत सोचो आप कि बस हमारा कॉंसेप अच्छा है तो हम जाके वहां पे पेपर लेंगे बहुत अच्छा हो जागा बिलकुल न करना है तो सारी प्रोसेस आने चाहिए याद भी करना है कॉंसेप्ट भी बनाने है टाइम मेनेजमेंट का विध्यान देना सारी चीजे जब आप एक साथ इनकल्केट करके पेपर दोगे तब यह अची रैंक बन सकती है इसके आगे है नाइट्रिक एसिट वह हम कल पढ़े का इसंद अरैंक करे लाईख यह वह और इसाल सारी चाहिए्यां।